अमस्कार मैं हूं कोमल जो और आप मेरे साथ देख रहें वीके निउस राज कुंदरा पॉर्नोग्राफी केस में कई खुलासे होते जा रहे हैं अश्लील फिल्मों के काले चठे भी खुलते जा रहे हैं फिल्म में दुनिया की असलियत भी दिरी दिरी सामने आही रही है इसी पिच अडल्ट फिल्मों के काम करने वाली आक्टरेस शरलीन चोप्रा का नाम भी राज कुंदरा पॉर्नोगराफी केस में आ चुका है अक्ट्रेस शार्लीन चोप्डा से प्रॉपर्टी रॉपर्टी सेल टीम ने 8 घंटे की पूछतच की थी, जिसमें चोपडा ने राज के कई बड़े रास खोले हैं बता दे शर्लीन चोपड़ा को प्रॉपर्टी सेल विभाग ने 160 करोड की प्रॉपर्टी के अंतरगत समन भेजा था और इसी दोरान आक्ट्रिस के राजखुंद्रा के साथ उनके रिष्टों के बारे में भी पूछा गया अक्ट्रिस को शुक्रवार को दोपयार लगबग 7-12 बजे क्राइम प्रॉपरांच के ऑफिस बुलाया गया था और रात 8 बजे उनको क्राइम प्रॉपरांच के ऑफिस से भारें गलते वे देखा गया शर्लीन पहले बी राज कुंदरा के खिलाफ कई गमभीर आरोप लगा चुकी है शर्लीन का पॉन केस में गिरफतार और जेल में बंद राज कुंदरा की फर्म आर्म स्पराइस मीडिया के साथ कोंट्रां था वो कंट्राक्ट की कॉपी लेकर क्राइम ब्रांच के आफिस महुंची थी वहां से निकलने के बाद शरली ने मीडिया को बताया है कि वो मुंबई पोलस से मिलने गई थी जहां उन्से राज कुंद्रा के केस से जुड़े और आम्स प्राइज मीडिया को लेकर पूछ ताच की गई थी जहांच अधिकारियों ने ये भी पूछा कि उन्नोंने राज के साथ कितने वीडियो शूट किये हैं और वो किस कंटेंट प्रोडक्शन का हिस्सा थी जिसके बाद उन्होंने अधिकारियों को वाट्साप चार्ट, अग्रिमेंट, भयानों के तौर पर सौप दी है आपको बता दे शरलीन ने राज कुंद्रा पर कई गंबीरा रोप लगाये थे और उनके मताबिक राज कुंद्रा ने ही उन्हें अडल्ट फिल्मों के बिजनस में धकेला था राज ने उन्हें अडल्ट कॉंटेंट में काम करने के लिए जबरदस्ती की थी राज ने पहले उन्हें एक रोल आफर किया और फिर बाद में अडल्ट कॉंटेंट बनाने को कहा राज ने उन्हें अपने होटशोट आपके लिए शूट करने के लिए भी कहा था शरलीन ने कहा है कि राज और शिल्पा के रिष्टे कुछ अच्छे नहीं थे और इसलिए राज उनके पास जाया करते थे शरलीन ने राज से ये भी कहा था कि वो एक शादी शुदा आदमी के साथ रिष्टा नहीं रखना चाहती और ना ही बिजनस को अपनी नीजी जिंदगी में इंवाल्फ करना चाहती है तबी राज नहीं ने बताया कि उनका उनकी पतनी शिल्पा शेटी के साथ रिष्टा काफी कॉम्प्लिकेटेड है और वो घर पर जादातर समय तानाव में ही रहते हैं फिलाल के लिए पस इतना ही बागी कपरों के साथ जोड़े रहने के लिए देखते रहे है वीकेण यूँग